इंतजार की घड़ी खत्म हो चुकी है। जी हाँ, SSC CGL का नोटिफिकेशन जिसके लिए आप सभी को इंतजार था, हम सभी को इंतजार था कि एसएससी कब नोटिफिकेशन देगा SSC CGL 2021 का। इसका नोटिफिकेशन आने का डेट था कि 23 दिसंबर को आएगा, ये आ चुका है। ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं जैसे कि SSC CGL 2021, हम लोग 2021 के एंड में हैं और यहां पर अब नया साल स्टार्ट होने वाला है और यहां पर नोटिफिकेशन आ चुका है SSC CGL 2021 का। जी हाँ, अगर आप देखेंगे यहां पर तो dates of submission for online application है 23 दिसंबर से 23 जनवरी 2022 के बीच में, यानी ठीक एक महीना आपको दिया गया आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए। साथ ही साथ लास्ट डेट फॉर रिसिप्ट यहां पे दिया हुआ है कि आखिरी दिन रिसिप्ट का 23 जनवरी को है रात के 11:30 बजे, और पेमेंट जो है वो आपको 25 जनवरी तक का समय दिया गया है। लेकिन मैं आपको यहां वार्न करना चाहता हूं, आप आखिरी दिन तक वेट मत करिए, जल्दी से जल्दी आप फिल करिए, क्योंकि यहां पर आखिरी दिन कई बार सर्वर प्रॉब्लम होता है, बहुत सारी इश्यूज होते हैं, तो जल्दी से जल्दी आप फिल करके रखिए, आखिरी के हफ्ते तक वेट मत करिए। ठीक है, दूसरी बात, यहां पर एक नया चीज जो देखने को मिल रहा है वो dates for windows of, of, of application form correction including online payment. तो कुछ विंडोज यहां टाइम आपको दिया गया है कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ गलतियां हैं तो उसको आप करेक्ट कर सकते हैं। कब कर सकते हैं? तो 28 जनवरी से अट्ठा-, 1 फरवरी के बीच में, तो ये 3-4 दिनों का समय है जब आप यहां पर अपने ऑनलाइन फॉर्म में कुछ करेक्शंस वगैरह कर सकते हैं। ठीक है, मेन बात जो करते हैं यहां पर एग्जाम की, टीयर 1 का एग्जाम जो है वो आपका होना है अप्रैल 2022 में, यानी मोटे तौर पे आपके पास 3 से 4 महीने हैं। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए क्योंकि हम यहां पर SSC CGL का प्रिपरेशन भी आपका क्वालिटी करवाएंगे। CHSL का तो चल ही रहा है यूट्यूब के माध्यम में, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। टीयर 2 और टीयर 3 का जो डेट है, टीयर 2 टीयर 3 का जो डेट है ये अभी कंफर्म नहीं हुआ है। ठीक है, चलिए ये कुछ बातें हो गई SSC CGL के नोटिफिकेशन की। अब मैं आपको बताता हूं कि इसमें आप एग्जाम क्वालिफाई करने से क्या बनते हैं, एग्जाम की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इन हैंड सैलरी क्या होता है, ये सारी चीजें मैं आपको बताता हूं। जैसे ही आप इस नोटिफिकेशन के पेज नंबर 1 में जाएंगे तो ये सारी चीजें आपको दिखाई देंगी। ठीक है, पेज नंबर 2 में जैसे ही आप जाएंगे तो यहां पर आपको मिलेगा कि आप कौन से कौन से पोस्ट के लिए यहां से आप सिलेक्ट होते हैं। सबसे पहली बात, आप बनते हैं ग्रुप बी गेजेटेड ऑफिसर, सीधा गेजेटेड ऑफिसर ग्रुप बी में जाते हैं आप। और यहां पर आपका जो एज लिमिट होना चाहिए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वो 18 से 30 वर्ष होना चाहिए। Assistant audit officer, assistant account officer with Indian audit accounts department, जिसमें कि आप कैग के डिपार्टमेंट में डायरेक्टली जाते हैं। ये ग्रुप बी गेजेटेड पोस्ट है। इसमें आपकी इन हैंड सैलरी जो है वो 65,000 प्लस होती है। ग्रॉस सैलरी आपकी 75,000 होती है, जिसमें कुछ डिडक्शंस होकर 65,000 प्लस आपकी सैलरी होती है। डिपेंडिंग अपॉन आप कौन से सिटी में एक्स वाई जेड आपकी सैलरी और ज्यादा होती है। ठीक है, चलिए इसके बाद आते हैं ग्रुप बी पोस्ट में, जिसमें कि आप देख सकते हैं किसी किसी पोस्ट में 20 से 30 साल आपका एज लिमिट होना चाहिए, किसी किसी पोस्ट में 18 से 30 वर्ष होना चाहिए। ये जितने भी एज है ये आपका काउंट होगा एज ऑन 01/01/2022।
2022, यानी कि 1 जनवरी 2022 को आपका जो कट ऑफ डेट है वो डिसाइड किया गया है। वो आगे नोटिफिकेशन में आपको एज लिमिट और आपका डेट ऑफ बर्थ कब से कब तक होना चाहिए वो सारी डिटेल्स में आपको मिल जाएगी। मोटे तौर पे आप ये ध्यान रखिए कि 1 जनवरी 2022 को आपका एज लिमिट 20 से 30 वर्ष के बीच में होना चाहिए, तभी आप यहां पर इस पोस्ट के लिए असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर सीएसएस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 30 वर्ष होना चाहिए आईबी के लिए, जिसमें भी आप फिर से असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर बनेंगे, ठीक है। क्वालिफिकेशंस की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपका इकोनॉमिक्स का बैकग्राउंड होना चाहिए, आप सीए होने चाहिए या इकोनॉमिक्स में आपकी मास्टरी होनी चाहिए, तभी आप पहले और दूसरे पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहां ग्रुप बी पोस्ट जितने दिए हुए हैं, इसके बाद वाले जितने हैं, यानी कि थर्ड नंबर से जो है, इसमें आपकी क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन होनी चाहिए किसी भी पोस्ट में, ये हो सकता है, यानी इंजीनियरिंग में भी हो सकता है, आप चाहे इकोनॉमिक्स में भी आप ग्रेजुएशन कर सकते हैं। लेकिन ये जो ऊपर के दो पोस्ट है इसमें आपका इकोनॉमिक्स में बैकग्राउंड यानी कि आपका क्वालिफिकेशन होना जरूरी है। एज लिमिट आप लोग देख रहे हैं, जैसे कि एज लिमिट 30 इयर्स है अपर एज लिमिट। एक पोस्ट ऐसा है जिसमें आपका 32 साल होता है एज लिमिट, जैसे कि यहां पर आप देख पाएंगे जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर जेएसओ का जो पोस्ट होता है उसमें कहीं ना कहीं आप 32 इयर्स तक एलिजिबल होते हैं जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर। इसमें आपका मैथमेटिक्स में 60% प्लस होना चाहिए या फिर आपका स्टैटिस्टिकल स्टैटिस्टिक्स में आपकी मास्टरी होनी चाहिए। और इसके बाद अगर हम बात करें ग्रुप सी पोस्ट की, अगर हम बात करते हैं 18 से 27 वर्ष आपका एज लिमिट होता है। इसमें भी सीजीडीए वगैरह जो है, सीजीडीए का पोस्ट होता है ऑडिटर के लेवल पे, तो यहां पर भी आपका पैंतीस हजार प्लस सैलरी होती है इन हैंड। और यहां पर जो बाकी पोस्ट है ग्रुप बी के, यहां पर आपके 60,000 प्लस, 55,000 प्लस किसी किसी पोस्ट में होता है, डिपेंडिंग अपॉन आप एक्स वाई या जेड सिटीज में, जिसका बाइफर्केशन भी आपको एसएससी के वेबसाइट में मिलेगा, ठीक है। कई लोगों का ड्रीम जॉब होता है कि हमें क्या बनना है, तो हमें बनना है इंस्पेक्टर, इन, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, ये कई लोगों का ड्रीम जॉब होता है। इसमें भी आपकी सैलरी जो है 60,000 प्लस, 65,000 प्लस होती है, डिपेंडिंग अपॉन कि आप विच सिटी में पोस्टेड है, आप दिल्ली में पोस्टेड है कि आप किसी और स्टेट में पोस्टेड है, तो उसके ऊपर एक्स वाई जेड सिटीज होती है, उसके बेसिस पे आपकी सैलरी होती है। तो इतनी मोटी सैलरीज यहाँ पे आपको मिलती है। साथ ही साथ आपका जो है एक, अ, स्टेटस होता है, एक सोशल स्टेटस होता है, जहां पे आपका पास पावर भी होती है, ठीक है, और आप गवर्नमेंट के अंडर डायरेक्टली आप काम करते हैं, सरकारी आप अफसर बन जाते हैं, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं यहां से कहां पे आपको ये सारी चीजें मिलेंगी, तो S S C dot N I C dot I N पे आपको जाके अप्लाई करना है। और एक चीज आपको यहां पर मैं बता दूं कि ये सारे पोस्ट में जो सिलेक्शन होता है वो मेरिट कम बेसिस पे होता है, यानी कि आपके एग्जाम में जो प्रेफरेंस होगा और उसके बाद परफॉर्मेंस के बेसिस पे आप जो प्रेफरेंस भरेंगे पोस्ट का, उसके हिसाब से आपका सिलेक्शन यहाँ पे होता है। तो आपको यहाँ से एक भी मिनट वेस्ट नहीं करना है। डेली बेसिस पे आपको कम से कम 7-8 घंटे तो प्रिपरेशन करना ही है, पढ़ाई करना ही है, वीडियोस भी देखने, लेक्चर्स भी देखने, साथ में आपको प्रैक्टिस भी करना है, जिसके लिए हम आपको बहुत सारी चीजें प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पर पेज नंबर 4 में आपको एज लिमिट के साथ सारे बताया गया है कि 1 जनवरी 2022 को आपको क्या एज होना चाहिए, 18 से 27 वर्ष वाले पोस्ट के लिए, 20 से 30 वाले वर्ष के पोस्ट के लिए, 18 से 30 वर्ष वाले पोस्ट के लिए और 18 से 32 वाले वर्ष के लिए आपका डेट ऑफ बर्थ कब से कब तक होना चाहिए, यहां पर आपको डिटेल्स दिए हुए हैं, ठीक है। तो यहां पर आप नोटिफिकेशन को गो थ्रू कर सकते हैं बाकी सारी चीजों के लिए। यहां पर आपको यह बताया गया है कि असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के लिए, स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर के लिए आपका जो है क्वालिफिकेशन क्या क्या होना चाहिए वो पेज नंबर नाइन में आपको मिल जाएगा। असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए क्या पोस्ट होना चाहिए, जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर जो कि बारह वर्ष सॉरी बत्तीस वर्ष तक का आपका जो एज लिमिट है वहां तक आपका इसमें एज लिमिट होता है, उसके लिए आपका क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, ये सारी चीजें आपको यहां पर दी गई है। साथ ही साथ अगर हम बात करें ऑल अदर पोस्ट के लिए bachelor degree from a recognised university होनी चाहिए, ये सारी चीजें आपको प्रोवाइड की गई है। तो देखिए अब यहां पर इंतजार की घड़ी जो है वो समाप्त हो चुकी है। आपको क्या करना है, तो आपको प्रिपरेशन करना है, अपना बेस्ट करना है, ठीक है। CGL के बारे में मैं आपसे डिस्कशन करूंगा आगे आने वाले वीडियोस में, हम आपको बताएंगे कि हम आपको क्या प्रोवाइड कर रहे हैं। CHSL का एग्जाम जो कि आपके CGL के ठीक बाद होना है, CGL का एग्जाम टीयर वन का होना है अप्रैल में, CHSL का एग्जाम जो होना है वो आपका होना है मई में। और इसका जो कोर्स है ऑलरेडी हमारे यूट्यूब के माध्यम से चल रहा है दिसंबर छह से, ठीक है। तो हम आपसे जुड़े हुए हैं यूट्यूब के माध्यम से, कंपटीशन कम्युनिटी के यूट्यूब चैनल पर। साथ ही साथ हम आपको अपने वेबसाइट से, कंपटीशन कम्युनिटी के वेबसाइट से जुड़े हुए हैं और हम आपसे जुड़े हुए हैं टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। तो यूट्यूब के माध्यम से हम आपको पांच दिनों में दस लेक्चर्स प्रोवाइड कर रहे हैं डेली बेसिस पे, दो दो लेक्चर, मंडे टू फ्राइडे। सुबह बारह बजे वाले शिफ्ट में आपके पास रीजनिंग के दो लेक्चर आ रहे हैं हफ्ते में और मैथ्स के तीन लेक्चर आ रहे हैं। और इवनिंग शिफ्ट यानी कि पांच बजे वाले शिफ्ट में आपके पास डेली बेसिस पे या तो इंग्लिश या जीएस का लेक्चर प्रोवाइड कराया जा रहा है। यही नहीं, आपको यहां पर current affairs का भी आपको सारी चीजें पढ़ाई जाएंगी, क्योंकि अगर अप्रैल मई में होना है तो पिछले पांच छह महीने का जो current affairs है वो भी आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, इसका पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। आपको हर एक लेक्चर का पीडीएफ, लेक्चर जैसे ही अपलोड होता है तुरंत आपको उसका पीडीएफ भी प्रोवाइड कराया जा रहा है। साथ ही साथ SSC CHSL में जो आपका एग्जाम पैटर्न होता है सौ सवाल का, जिसमें 25-25 क्वेश्चन हर एक सब्जेक्ट से आते हैं, मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश और जीएस, इस पैटर्न से आपके इस हफ्ते में, जैसे कि इस हफ्ते में जो 10 लेक्चर्स हुए उससे रिलेटेड 100 सवाल आपको हर सैटरडे को प्रैक्टिस के तौर पे अपार्ट फ्रॉम जो क्वेश्चंस हम करा रहे हैं वो आपको वहां पे प्रोवाइड कराया जा रहा है। तो इतनी सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट जब प्रोवाइड कराई जा रही है तो आप उसका फायदा उठाइए, हमारे साथ जुड़िए हमारे यूट्यूब चैनल के जरिए, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं और साथ ही साथ आप हमारे वेबसाइट में भी रजिस्टर करें फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ ही साथ आप टेलीग्राम चैनल में भी जुड़ें ताकि सारी चीजों का फायदा जो फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है उसका आप उठा सकें और अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित कर सकें शुरू से आखिरी तक हमारे साथ जुड़े रहकर। थैंक यू सो मच. इस वीडियो में इतना ही।